आदिवासी हो भाषा को भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची में शामिल करने की मांग क्यों कर रहे हैं? हो ऑस्ट्रोएशियाटिक भाषा परिवार की एक मुंडा भाषा है जो 2001 की जनगणना के अनुसार मुख्य रूप से भारत में लगभग 1.04 मिलियन लोगों, भारत की जनसंख्या का 0.103% द्वारा बोली जाती है। हो एक आदिवासी भाषा है। यह odisha, jharkhand, बिहार, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, असम के हो, मुंडा, कोल्हा और कोल आदिवासी समुदायों द्वारा बोली जाती है और वारंग सिटी लिपि के साथ लिखी जाती है। कभी-कभी देवनागरी, लैटिन लिपि, उड़िया लिपि और तेलुगु लिपि का उपयोग किया जाता है, हालांकि कहा जाता है कि देशी भाषी हो लिपि को पसंद करते हैं। बाद वाली लिपि का आविष्कार ओट गुरु कोल लाको बोदरा ने किया था। हो नाम मूल शब्द से लिया गया है जिसका अर्थ है मनुष्य। सभी हो वक्ताओं में से लगभग आधे jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले से हैं, जहां वे बहुसंख्यक समुदाय हैं। हो बोलने वाले दक्षिणी jharkhand के पूर्वी सिंहभूम जिले और उत्तरी odisha में भी पाए जाते हैं। हो jharkhand में बोली जाने वाली भाषा की तुलना में मुंडारी की मयूरभंज बोली के अधिक करीब है। हो और मुंडारी जातीय और भाषाई रूप से करीब हैं, लेकिन बोलने वालों की क्षेत्रीय पहचान अलग है। कुछ शोधकर्ताओं और विद्वानों का कहना है कि हो और मुंडारी दो बहन भाषाएं हैं। आदिवासी कई महत्वपूर्ण कारणों से हो भाषा को भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची में शामिल करने की मांग कर रहे हैं। भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची में उन भाषाओं को सूचीबद्ध किया गया है जो सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त और संरक्षित हैं, जिससे उनका संरक्षण और प्रचार सुनिश्चित होता है। यहाँ बताया गया है कि आदिवासी हो भाषा को शामिल करने की वकालत क्यों कर रहे हैं। सांस्कृतिक संरक्षण। हो भाषा आदिवासी संस्कृति का अभिन्न अंग है। इसे 8वीं अनुसूची में शामिल करना इस अद्वितीय सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण के लिए आधिकारिक मान्यता और समर्थन का संकेत होगा। भाषा किसी भी संस्कृति का एक महत्वपूर्ण पहलू है और इसकी रक्षा करने से समुदाय की पहचान और परंपराओं को बनाए रखने में मदद मिलती है। पहचान और प्रतिनिधित्व। कई आदिवासियों के लिए उनकी भाषा उनकी पहचान का एक मूल तत्व है। संविधान में हो भाषा को मान्यता देने से आदिवासी समुदाय की विशिष्टता को मान्यता मिलेगी और उन्हें हाशिए पर जाने के डर के बिना अपनी विरासत का जश्न मनाने के लिए एक मंच मिलेगा।
शैक्षिक सशक्तिकरण। 8वीं अनुसूची में शामिल होने से हो भाषा में शैक्षिक संसाधनों की उपलब्धता हो सकती है। इससे आदिवासी बच्चों को अपनी मातृभाषा में शिक्षा प्राप्त करने में मदद मिलेगी, जिससे उनकी शैक्षणिक सामग्री की समझ और धारणा बढ़ेगी। अध्ययनों से पता चला है कि शिक्षा के प्रारंभिक चरण के दौरान जब छात्रों को उनकी मूल भाषा में पढ़ाया जाता है तो वे सबसे अच्छा सीखते हैं। शासन तक पहुंच। हो भाषा की आधिकारिक मान्यता से आदिवासी प्रमुख क्षेत्रों में स्थानीय शासन, प्रशासन और कानूनी कार्यवाही में इसका उपयोग हो सकता है। इससे उन लोगों के लिए पहुंच और भागीदारी में सुधार होगा जो अपनी मूल भाषा में संचार करने में अधिक सहज हैं। विलुप्त होने से संरक्षण। प्रमुख भाषाओं के प्रभुत्व और सांस्कृतिक अस्मिता के कारण हो सहित कई स्वदेशी भाषाएं खतरे में हैं। 8वीं अनुसूची में शामिल किए जाने से हो भाषा के निरंतर उपयोग और पीढ़ी दर पीढ़ी प्रसारण को प्रोत्साहित करके इसे लुप्त होने से बचाने में मदद मिल सकती है। भाषाई विविधता। भारत विशाल भाषाई विविधता का घर है। 8वीं अनुसूची में अधिक भाषाओं को शामिल करना इस विविधता के पोषण के लिए देश की प्रतिबद्धता को दर्शाता है। हो और अन्य स्वदेशी भाषाओं को जोड़कर भारत अपने सभी नागरिकों के भाषाई अधिकारों के प्रति अपना सम्मान प्रदर्शित कर सकता है। कानूनी सुरक्षा उपाय। 8वीं अनुसूची में सूचीबद्ध भाषाओं को संवैधानिक सुरक्षा उपाय प्राप्त हैं, जो उन्हें भाषा संरक्षण, विकास और प्रचार के संदर्भ में सरकारी समर्थन के लिए पात्र बनाते हैं। इससे भाषा संस्थानों, शब्दकोशों और भाषा आधारित सांस्कृतिक पहलों का निर्माण हो सकता है। संक्षेप में, भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची में हो भाषा को शामिल करने की आदिवासियों की मांग उनकी सांस्कृतिक विरासत की रक्षा और प्रचार करने, शैक्षिक सशक्तिकरण सुनिश्चित करने, उनकी पहचान को मजबूत करने और बड़े पैमाने पर अपने समुदाय के भाषाई अधिकारों को सुरक्षित करने की उनकी आकांक्षा से उपजी है। भारत के विविध भाषाई परिदृश्य की रूपरेखा।